पूज्य संतों के विचार अयोध्या में आकर के मुझे सुनने का उसर प्राप्त हुआ है और ये पहली बार नहीं हो रहा है स्वाभाई गुरुप से अयोध्या में आएंगे तो पूज्य संत इन प्रकार की बातों को कहेंगे के उनका दाहित्वभी है मुझे लगता है जो बातें वो जिस संतों के द्वारा यहां पर कही गई है या कही जा रही है उससे हर ब्यक्ति अपने आप से उन भावनाओं को जोड़ता है इसमें कोई संदे किसी को नहीं होना चाहिए लेकिन हम दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र में भी निवास कर रहे है भारत के लोगतंत्रिक ब्यवक्ता का तंचादन कैसे हो रहा है उसमें न्याईपालिका की अपनी भूमिका है उसमें बिधायका की अपनी भूमिका है उसमें कारेपालिका की अपनी भूमिका है हमें उन मर्यादाओं को भी ध्यान में रखना होगा और भाईयों बेनों आप इस बात को देखे मुझे सबसे आजसरे ततव लगता है जब आज राम जनम भूमी की बात वे लोग कहते हैं जब जिन लोगों ने अयोध्या में राम भवतों पर गोलियां चलाई थी मुझे अच्छा लगता है कि चलिए भगवान ने जैते भी हो उनके मुझे से अपनी जनम भूमी की बात तो कहलवाई ही दी है एक प्रकार से यह भी हमारी ही बीजय है आज इस देश में लोगतंत्र की बात वे लोग करते हैं जिन लोगों ने 1975 में आज ही के दिन लोगतंत्र का गला रोधने का प्रियास किया था इस देश के अंदर सांप्रदाइक सोहार्द की बात वे लोग करते हैं जिन लोगों ने इस देश में सांप्रदाइक सोहार्द को सरवाधिक नुकसान अपने तुस्तिकन की नीतियों के माध्यम से भेलाया है और इस देश के अंदर हम सब को नहीं भोड़ना चाहिए कि सामाजिक न्याय की बात भी वे लोग कहते हैं जिन्होंने जातिय ताने बाने के आधार पर हिंदो समाज को कमजोर करने की किसी भी प्रकार की उस कुछित नीति के और खड़यंत्रों के जो हिस्से बने रहे हैं वे लोग उस प्रकार की बातें करते हैं लेकिन जैसे भी हो यह सच है अयुद्या की ही ये भावना नहीं भारत के बहुत संक्यक समाज के बावनाओं के साथ हम सब की भावनाओं हैं किस समाधान का एक मार्ग निकलना ही चाहिए और निकालने के लिए इतने दिनों तक आपने धैर रखा है कुछ दिन और भैर रख लीजे, समाधान का रास्ता अवद से निकलेगा अवद से निकलेगा लेकिन भैर हम लोगों को इस बात का भी रखना होगा कि जो लोग हमेशा राम जन्भूमी अंदोलन का विरोज करते थे जो लोग मंदिर जाने में कोता ही बरतते थे जिनको संगोच होता था आज जब उनके मुँझे सब बाते निकलती हैं तो मुझे लगता कहीं ऐसा तो नहीं कि इसके तहमा ये कोई खड़ेंदर कर रहे हो ऐसा तो नहीं कि इसके नाम पर ये लोग कोई दूसरी साजिस रच रहे हो और उन साजिसों से सावधान होने के आऊ सकता है कि जब एक मर्यादित तरीके से सिराम जनभूमी से समंतित बिवाद पटाक सेथ की और जा रहा है तब अनावस्रिक रूप से जनता के बीच में माहूल खराब करके समाधान के और निकलने वाले किसी भी मार्ग के औरोद के ले इस प्रकार के बक्तब्य को देना जिन बक्तब्यों से समाजिक सोहार्द को जो खत्रा पैदा हो ही लेकिन साथ साथ वर्सों से सेकड़ों वर्सों से चले आ रहे एक सामचिक तनाव के माहुल को भी साब्त क्या जा सकता है उस तनाव के मार्व को रोकने की जो कुछ सी चेश्टाई हो रही है आपने देखा होगा कॉंग्रेस के एक बरिस्ट नेता ने नियाले में पील लगाई कि रामजन भूमी मंदिर से समंधित मामले की सुनवाई 2019 के बाद हो और जो लोग 2019 के बाद सुनवाई की बात कर रहे हैं वे लोग आज कहते हैं कि मंदिर क्यों नहीं बन रहा है आपको लगता नहीं एक तरफ कोट में अरजी लगाते हैं और दूसरी तब यहां समाधान की बात भी करते हैं ये दोनों बात नहीं चल सकती भाईयो बेनो हम सब को इसको समझने का प्रियाज करना होगा और इस बात को हम कह सकते हैं मर्यादा प्रसुत्तम भगवान स्री राम इस अखल ब्रमांड के स्वामी है स्वाभा इक्रुप से अयोध्या में जब भगवान राम प्रभु राम की किरफा होगी तो अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर बंद करके रहेगा उसमें कोई संदे हो ही नहीं चाहिए फिर इसमें संदे आपके अस्तर पर और फिर इन पूज़ संतों के अस्तर पर कहां पे संदे पैदा हो जाता है इस संदे के लिए कोई जगए कम से कम हम लोगों के बीच में नहीं होना चाहिए लेकिन हम उन खड़ियंत्रों को समझें जिन लोगों ने बार बार इसमें अवरोध पैदा करने का प्रियास किया और मैं इस बात को कह रहा हूँ इसलिए आपके बीच में पंद्रह वर्सों में कितने लोग कितने मुख्य मंत्री अयोध्या आने का प्रियास किये कितने लोगों ने अयोध्या में आकर के अयोध्या की समास्या का समाधान करने का प्रियाद किया या मत्रा बिरिंदावन में जाकर के या कासी में जाकर के या चित्रकूट में जाकर के या प्रियागराज में जाकर के इन समस्याओं के समाधान का मार्ग निकालने का प्रियास किया स्वाभाई ग्रूप से अगर आज उनके मूँ से सब्ध निकलते हैं पेमान करके चलिए किसी सद्भावना के साथ नहीं किसी दुर्भावना के साथ वे इस प्रकार की बातों को कहते हैं एक तरफ कोट में अर्जी लगाएंगे कि अयोध्या में राम जनभू में से समंसित मामले का 2019 से पहले सुनवाई न हो और दूसरी तरफ इस प्रकार की बातें करेंगे कि देखे इसमें भाजपा कुछ नहीं कर रही है आकिर भारती जनता पार्टी हो या कोई भी सरकार वह संविधानिक मर्यादाओं के दैरे में रहकर के समथ्या का समाधान का मार्ग भी निकालेगी और समाधान का ही ये मार्ग उस रूप में जब निकलने की प्रकरिया आगे वड़ती है तो कुछ लोग है जो इसमें अवरोज पैदा करने का प्रियास करते है आपने इतना धहरे रखा मुझे लगता को इस दिन और धहरे रखने के आउस्सिकता है मार्ग समथ्या के समाधान की और जाएगा अवस्य जाएगा इसमें हमें संदेज नहीं होना चाहिए अयोध्या का विकास सोना चाहिए वर्सों तक अयोध्या उपक्सित रही है अयोध्या में सपाई नहीं होती थी अयोध्या में बिजली नहीं मिलती थी अयोध्या में लटकते वे तार अपने आपने एक समस्या बने वी थी अयोध्या के गुनियादी सुविधाओं के लिए अयोध्या को तरसना पड़ता था अयोध्या को बैस्टिक मानेता मिले इस दिशा में जो प्रियास होने चाहिए थे वास्तों में पिछले वर्ष भी जब मैं यहाँ पर पुझे महराज जी के जनम दिवस के कारिक्र में आया था तब भी यहां पर जगतबुरू रामनुजाचारे पुझे स्वामी वास्तेवाचारे जी महराज और पुझे अन्य संतों ने बारे में अपनी लातों को यहां पर रखा था और हम लोगों ने अपनी उनके साथ उनकी पीड़ा के साथ अपने आपको संबत किया था और उसके बाद आपने देखा होगा कि अयोध्या कि कि दैष्विक माननेता को ही ध्यान में रखकर गिंग उस प्रकार के आयोजन यहां पर आयुजी थुई अयोध्या बीपावली का उच्छ पुट्सव पुरी दुनिया के अंदर अयोध्या के नाम पर जाना जाता है लेकिन अयोध्या में किस प्रकार से अयोजन होता था हमने अयोध्या में ही इस उस्सों को भुला दिया था और हमारी सरकार ने विगत वर्षा करके अयोध्या के इस उस्सों को पुना बैश्विक माने साथ दिलाने का कारे किया था बहुत सारे लोगों को बुरा लगा जब हम लोगों ने भगवान राम माता सीता और लक्षिमर जी को उस्पग विमान से उतारने का कारे क्या बहुत सारे लोगों ने का ये सब करने की आउस्थेक्टा क्यों थी हमने का ये तो आउस्थेक्टा थी कि हजारों वर्तों की परंप्रा को एक बार अयोध्या में पुनरस्ता पित करने का प्रियास हो रहा है और जब भी आउसकता पड़ेगी हमारी सरकार करेगी हम लोग अपने अस्तर पर भी इसके लिए प्रियास करेंगे कितना बड़ा संदे समझेते हैं अयोध्या का मत्तब केवल एक चोहती मात्र हमारी नहीं है अयोध्या के अपनी एक बैस्ट्रिक पैचान है और बैस्ट्रिक पैचान इस रूप में आधने प्रधान मंत्री शिन अलेंद्र मोधी जी ने इस बारे हम से कहा कि आखिर दुनिया के अंदर जितने भी ऐसे देश हैं जिन देशों ने अयोध्या से मर्यादा प्रुसोतम भगवान स्री राम से रगवंस की उस परंपरा से जन्होंने कुछ सीखा है जाना है उनके बारे में जानकारी कठा करके किसी न किसी प्रकार से अयोध्या के साथ उनको जोडने का कारिक्रम होना चाहिए और भाईयो बेनो इस बार दिपादसो का जो कारिक्रम होगा उस कारिक्रम के साथ हम लोगों ने दक्षिन कोरिया को जोड़ने का उसके रास्ता ध्यक्स को अयोध्या में लाने के एक योजना हम लोगों ने सैयार की है आप सब जानते हैं गक्षिन कोरिया की शुरूप में आयोध्या की साथ अपना सम record जोड़ता है गक्षिन कोरिया का ये मानना है आज में 2000वर्स पहले आयोध्या की राजकुमारी जखिन कोरिया के राजकुमार के साथ उनका व्योहा संपन हुआ था और वहां का जो सबसे बड़ा राजवन्स है और राजवन्स आज भी आयोध्या के साथ अपना वही भामनात्मक समन्द रखता है राजनितिक समंद अपनी जग весь होगे लेकिन सांस्क्रफिक समंतों से दुनिया की दूरियों को घटाया जा सकता है और दुनिया की दूरियों को घटाने के लिए ही आज भारत की विसी परंपरा के प्रताद योग को दुनिया के 192 गेशों तक पहुंचाने का कार्य भारत के सश्वी प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी के द्वारा होता है मुझे लगता है इस देश के संतों को सरवाधिक अस्रिवाद मोदी जी को देना चाहिए जिन्होंने भारत की योग परंप्रा को एक बैस्विक माननेता जी है कुम्ब कायोजन हजारों वर्थों से होता आया है लेकिन कुम्ब को बैस्विक मानेता मिले इसके बारे में कभी किसी भी सरकार के द्वारा प्रियात नहीं हुआ लेकिन जब केंद्र में मोदी जी के नित्रत्व की सरकार बनती है तो मोदी जी के नित्रतों में भारत के अंदर कुम्ब की परंपड़ा को दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक और सांश्क्रिपिक आयोजन के रूप में तस्तुत करने के साथ साथ यूनिस्को के अमुर्थ सांश्क्रफिक धरोवर के रूप में कंभव की परंपरा को प्रयागराज कंभवकि प्रम्परा को सापित किया है अन्य था कुम्ब की प्रम्परा के साथ लोग क्या जोड़ते हैं खावर्ड में क्या होता था दुनिया के उन तमाम विश्विक ब्यालियों में भारत की प्रम्परा में किस प्रकार का सोध होता था एक विक्रत दृष्य प्रस्तुत करने का प्र एक को इनमेतान मिली है और इस बात के लिए पुजआ संतं का मौधी के साथ छाये कि सबी पुजआ संत एक साथ मोधी जी को भारत की प्रमपरा को बैशिक में और को अपना असरी बात दें और इसले हम लोग सब आते हैं देश के अंदर जब मर्यादा प्रसुस्तम भगबान स्पिरी राम की बाती है तो भाईो बेनों इस देश के गिरिजनों इस देश के बनवासी में रहने वाले उन भाईो बंदों का इस देश के हरीजनों का इस देश के निसादों का इस देश के अंदर उन चातियों का जिने किनी कार्णों से हमने बंचित कर दिया था समाज की मुख्यधारा से उन्हें हटा दिया था उन्हें समाज की मुख्यधारा के साथ जोडने का अभीनो प्रियास जो प्रारम्ब हुआ है याद करना पहली बार इस देश के अंदर इस प्रकार की विवत्ता बनी जब इस देश के अंदर कोई प्रधानमंत्री इस बात की गोशना करते हैं कि 102,022 तक इस देश के अंदर हर गरीब के पास अपने सिर को ढखने के लिए छट देंगी यानि प्रधानमंत्री आवास योजना के मात्यम से हरे गरीब को एक आवास देने का कारे करेंगे ग्रामीर छेत्र में एक गरीब को जिसके पास अपना आवास नहीं एक लाग बीस हजार रुपे आवास के लिए, बारा हजार रुपे उसके घर में एक सोचाले के निर्मान के लिए, नब्बे दिन की मनरेगा केंतरगत उसको मजदूरी देने का कार्य इस योजना केंतरगत होगा, एक पहली बार हुआ, अकेले उत्तरप्रदेश में एक वर्त में हम लोगों ने आठ लाग पिच्यासी हजार गरीबों के आवास बनाये हैं, सहरी छेत्र में यहार रासी, आवास योशना में धाई लाक रुपे, सोचाले के लिए बीस हजार रुपे, जिनके पास बिद्दुत कनेक्शन नहीं, उन जिनके पास पेजल के लिए सुद्ध कानी नहीं, पीने के लिए सुद्ध पेजल जिनके तक नहीं उपलब्द हो पारा है, उन तक इस सुद्धा को उपलब्द कराना, आखिर रामराज्य की अस्थापना भासनों से नहीं, रामराज्य के स्थापना पुरसार्थ से होती है और पुरसार्थ तभी जब कहीं पर किसी भी प्रकार का दुख न हो, कोई दलिद्रता न हो, किसी प्रकार की असमानता न हो, किसी प्रकार की कोई अराजकता न हो, और उस प्रकार का दृस्य अगर किसी ने प्रस्थुत किया है, तो वह तेश के अंदर मोदी जी के नित्रुत सरकार ने पैदा किया है और उसी गनुसर्ण करती बश्रधिश के iest के अंदर स्प्रकार का का ड्रिकरम हम लोग को प्रने प्रने प्रन के भी बड़ता हैं हम पंच कोशी परिकर्मा 14 परिकर्मा यह 84 कोशी परिकर्मा के कि चेहां वोट बैंक हो port पेनके कि इसाथ समाज को जोडने का एक दिशिस्ट माध्यम है आज हम भाख्मान राम के सका स्रिंग वेर पुरमें निसाद राज बुह के उस अस्डल पर भी उनकी उस राजदानी का भी दिकास कर रहे हैं आज अगर आप प्रियाग राज में जाएंगे दोहजार उन्नीस का कुम्ब का आयोजन किस दिप्य और भब्य कुम्ब के रूप में आयोजित होने जा रहा है दुनिया के 192 देशों के प्रसिनिधी भारत के 6 लाग देशों के प्रतेक गाउं से वहां पर उपस्तित होने हर छेत्र का धर्मा चारे वहां पर पस्तित होने का निमंतन प्रदेश सरकार के वारा उनके लिए जा रहा है एक अद्वुद आयोजन होगा वहां पर संस्कृति से जुड़ेवे लोग अध्यात्र से जुड़ेवे लोग जीवन के प्रतेक छेत्र से जुड़ेवे लोगो का जो अदुदाघ्मन होगा वह सच मुछ बाघ्वारत चिंद्र कुंब के रूप में प्रस्तुत करने का प्रियाध उत्तर प्रदेश की वाश्यों को प्रियागराज राश्यों को प्रत्व होगा और मुझे लगता है कुंग के इस आयूजन के साथ उत्तर प्रेश और भारत की और सनातन हिंदु धर्म के सत्वील को बस्तुद करने का उसर हमारे पुज्य संतों को पुज्य धर्माचारियों को प्रप्त होगा और इसलिए मैं आवहन करूँगा कि हम सबको उस बिराड़ता के साथ अपने आपको जोड़ने का प्रियास करना होगा और बिराड़ता इसी रूप में जो वास्तों में भारत की पैचान है मुझे आश्करे होता है जब राम जनभूमी के बारे में चर्चा होती है मैं उस परंपरा से हूँ जिसकी तीन तीन पीडिया केवर राम जनभूमी को समर्पित होकर के गई है आज से नहीं 1934 से गौरक स्पित सी राम जनभूमी आंदुलन से जुड़ी है आज से नहीं 1934 से लेकर के आज भी हम उसी भावना के साथ कारे कर रहे हैं जिस भावना से 1934 में उस अभिहान के साथ गोरक पीट चुड़ा था जिस भावना के साथ 1949 में चुड़ा था और जिस भावना के साथ 1983 में चुड़ा था और जिस भावना के साथ 1992 में चुड़ा था उसी भावना के साथ आज भी हम चुड़े दें उसके कटई अलग नहीं है उसके अलग होने का प्रस्थनी ही नहीं होता लेकिन सवाल है कि हम किस प्रकार का माहो देना चाहते हैं किस प्रकार की विवस्ता देना चाहते हैं अयोध्या की पैचान हम कि शुरुप में प्रस्थुत करना चाहते हैं अज अएध्या एक बैस्टिक प्रत्रिष्टे पर अज़ण का एक द्रिष्टे ऐसा उभरतावा में चैन gypati दुनिया देखे आप थाइलेन में चाहिए थाइलेन के राजा आप ने आपको राम के वनसत कहते हैं थाइलेन की पुरानी राजस्दानी काम अज़िया था और अयोध्या के साथ आज भी उन्होंने अपना वही भावनात्मत समंदों चोड़ा हुआ है अब आज तरे करेंगे इस हाई लेंड में आप जड़ जाएंगे तो वहां के जितने भी राजमार्ग है नेशनल हाईवे हैं वहां के राजपरंपरा ने उन राजमार्गों का नाम राम के नाम पर रखा है राम एक राम दो राम तीन हमारिया नेशनल हाईवे नंबर एक नंबर दो होता है वहां राम के नाम पर है राजा ने अपना जो पैलेस अपना जो महल था क्रेंट पैलेस वह रामयन को दान कर दिया है और रामयन को छित्थाई रामयन को वहाँ पर चित्रों के माज़्यम से पूरे राज महल के अंदर उकेर करके रखा गया है विकत वर्षिज़ाओ हम लोगों ने यहाँ पर अयोध्या में विपोस्टो का युचन किया था विपोस्टो के उसकारिकरम में आपने देखा होगा छे देशों की रामिलाओं को भी हमने आमंत्रित किया था वे छे देश लोग तमाम प्रकार की चर्चा करते हैं लंका की भी राम निला यहां पर आई थी और बड़ी अजबुद रामिला थी कितने ऐसे अच्छे दृष्चे थे उसमें संदोनेश्या की राम निला जे थी सभी बात्र मुस्लिम थे उन्हें मैंने अपने आवास पर लघनों में दिया मत्रित किया था और अवन पात्रों से मैंने गब पूछा मैंने का भी आप तो सब इस्लाम क्यों नहीं हैं आप तो सभी कोई राम का या परपात्र बना हुआ है कोई हौन्मान बना हुआ है कोई सुग्री बना हुआ है कोई अंगत बना हुआ है कोई जटायू मना हुआ है ये कैसे संभौ है उन्होंने कहा इसलाम हमारी उपासना भी दी है लेकिन राम हमारी पूरवज है उपासना भी दी बदली जा सकती है पूरवज नहीं बदले जा सकते और इसलिए राम के साथ हमारा ये समंद है क्या भावनात्मत जबाव उनका है क्या कभी जोडने का प्रियास करेगी अयोधियावासिक अभी उनको जोडने का प्रयास करेंगे राम के साथ अयोधिया के साथ इस प्रकार का एक भामनातमत जो लगाओ है इस लगाओ को कौन जोड़ेगा दक्षिन कोरिया से रामिला यहां पर आई थी थाईलेंड की रामिल्ला यहां पर आई थी मलेश्या से रामिल्ला यहां पर आई थी उत्तर दक्षिन कोरिया से रामिल्ला यहां पर आई थी और तमाम अन्य देशों से पूरी भव्वेता के साथ जो आयोजन हुआ था अद्वत आयुजन था, यहां की भी रामिल्ला इंथी, अयोध ज्या की स्यन की रामिल्ला थी, इसलिए भाईयों बेनों हम सब को इसको समझने का प्रियाद करना चाहिए, हर एक की अपनी मर्यादा है और यात रखना, भगवार राम ने हमें मर्यादा में रखना सिखाया है, हमारे जीवन की सबसे बड़ी पैचान है, कि हम मर्यादा में रहे करके कोई भी कारे करें तो उसमें सबलता प्राप्त होगी, जीवन में सबलता का रहस्य है, मर्यादा में रहे करके एक निश्चित अभिहान के साथ आगे बढ़ना, और उसी मर्यादा में रहे करके अगर ह हम इस अभियान को आगे वढ़ाएंगे निच्छित सफलता प्राप्त होगी इसमें कोई संदे किसी को नहीं होना चाहिए इस उसर पर मैं आप सब सरकार बन रहा है खास तोर पर जम्हें ती राम जी की बेड़ी पे गया था वहाँ सड़ जाता है तो पर्यत्र सर्युन मैया का पानी हर घाट पर प्रृष्पीटि उपस्तित हो इसकी तयारी की जा रही है और हम लोगों ने एक प्लान के तयारी की जा रही है जैसे हरिद्वार में हरजी की पेड़ी में गंगा मैया की एक धारा आ करके और हरजी की पेड़ी से एक अविरल और निर्मल धारा बह रही है क्या रामजी की पेड़ी में भी इस प्रकार की धारा अविरल हो सक लेकिन वह गंदगी यहां न रहे बिमारी न फ्हेले उसको ले जाकर के आगे ले जाकर के स्टिपी में डाल देंगे जिससे सर्यू जी में कोई भी गंदा नाला न पड़े और सर्यू जी की अधिरलता और निर्मलता बनी रहे यहां के लिए जिस प्रकार की पवितरता की लिला की जो खंड रामेंड रमला की जो परमप्रा थी उसको लोगों ने बंद कर्वा दिया था पिष्वी सर्कारों ने बंद कराया ह। अयोध्या की रामला को बंद करा दिया था, चित्रकूट में किर्टन की कारिक्रम को बंद करवा दिया था, सर्यू जी की आर्थी की परंप्रा बंद हो गई थी, हम लोगों ने पिछले वर्थे सभी कारिक्रम फिर से प्रारंब करवाए हैं ये परंपराएं हैं ये प्रेणा की स्रोथ हैं हमें आगे बढ़ने के लिए प्रेणित करती हैं एक मार्च दर्शन समाज की करती हैं और ये परंपराएं रहेंगी जब तक ये परंपराएं रहेंगे समाज एक उर्जा और समाज की जीवंतता बनी रहेगी उस जीवंतता को बनाए रखने के लिए हम लोगों ने इस विवस्ता को पुना एक बार यहां पर पुनर्जीवित करने का प्रियास किया है वायो बेनों उस परंप्रा को आगे जोड़ने के लिए आज अयोध्या का समक्र विकाज का एक नयाखा का तयार हुआ है अयोध्या की सड़कें अच्छी हों यह उपर उठ रहे तार नंगे तार जिसमें कभी कभी बजरंग वली के सेवक और नियाख जिस प्रकार के लिए कारयोशना बनानी पड़ेगी